एक अच्छी हैट तो बचाती है हमें सूरज की किरणों से और बहुत ही ज़रूरी है ये आपके फेस के लिए, ताकि आप बचे रहें हार्मफुल यूवी रेज से। और जितनी ज़रूरी है ना हैट हमारे लिए जब निकले हम सूरज में बाहर, उतनी ही ज़रूरी है ये खबर हमारे शो saas bahu aur betiyaan के लिए, जिसमें है एंटरटेनमेंट का धमाका।
शेमारू उमंग के सीरियल kismat ki lakeeron se में हो रही है पायल की गोद भराई की रस्म, लेकिन इस रस्म में भी ट्विस्ट तब आ जाता है जब पायल श्रद्धा के खाने में कुछ मिला देती है, जिस वजह से श्रद्धा चक्कर खाकर गिर जाती है। ऐसे में घर में शुरू होता है तमाशा, क्योंकि श्रद्धा की माँ पायल को ही इस चीज के लिए ब्लेम कर रही है। असल में आपको बता दें कि पायल श्रद्धा और अभय के बच्चे की सरोगेट मदर है, लेकिन एक और ट्विस्ट तब आता है जब होने लगती है श्रद्धा की गोद भराई की रस्म, क्योंकि घर वालों को लगता है कि श्रद्धा भी प्रेग्नेंट है।
पायल की गोद भराई की तैयारी है। ऑफ कोर्स पायल सबकी नज़र में एक बड़ी कुर्बानी दे रही है कि जो उसने पहले हमारे साथ बहुत बुरा किया है, अब वो उस चीज़ को करेक्ट करना चाहती है और वो श्रद्धा के लिए सरोगेट मदर बनना चाहती है, सो that उसके सारे पाप धुल जाएं। तो अब श्रद्धा के लिए भी एक काफ़ी एक बड़ा सा वरदान हो गया है, because Shraddha can't have a child. तो सबको ऐसा लग रहा है कि इतनी बड़ी कुर्बानी तो कोई इतनी आसानी से देता नहीं है, अगर ज़रूर उसके मन में कुछ चेंजेस आए हैं तभी वो इतना बड़ा स्टेप ले रही है श्रद्धा के लिए। तो I think सबके लिए ही एक गुड न्यूज़ है, गुड न्यूज़ टुडे है सबके लिए। <laughs> तो इस वजह से सारी तैयारी चल रही है। अभी फ़िलहाल जो चक्कर इस बात से आया है कि ऑब्वियसली पायल के मन में एक हिडन मोटिव अभी भी है और उसको पता है कि जो सबसे जो कमज़ोर कड़ी है इस घर की वो श्रद्धा है, तो क्यों ना पहले उसको तोड़ा जाए। तो वो क्या करती है, वो कुछ मुझे खिलाने के लिए आती है और पराठे में वो कुछ मिला देती है। मैं इनफैक्ट खाने भी जाती हूँ तो कहती है कि नहीं तुम रुको, मैं ही तुम्हें खिलाऊंगी। तो वो एक हमने लिया है कि मतलब अब धीरे धीरे उसके रंग बदल रहे हैं, धीरे धीरे वो जो वो जिस मोटिव से वो आई है वो उसका कहते हैं ना one step one step after the other उसके वो सारे नॉट्स खुल रहे हैं। तो ये है, इसीलिए राइट now अभी श्रद्धा को इस वजह से चक्कर आता है, बट वो बाद में पता चलेगी चीज़ें कि ऐसा क्यों हुआ, क्या हुआ एंड सो ऑन। देखिए ये तो कह नहीं सकते कि घर से निकाला जाएगा या क्या, अभी तो कुछ नहीं कह सकते क्योंकि she is coming as Shraddha and Abhay surrogate mother. अब अगर उसका हिडन मोटिव भी आ जाता है बाहर तो श्रद्धा अभय का अंश तो उसके पास है। अगर आप उसको घर से बाहर निकाल देंगे, what if she says कि हम you know हम अपना बच्चा नहीं देंगे आपको, तो वहाँ पे भी हार तो श्रद्धा की ही है, हार पूरे त्रिपाठी फैमिली की ही है। तो uh, कहते हैं ना कि जब आप आते हो, वापस आते हो तो आप सारे अस्त्र शस्त्र लेके आते हो। तो I think पायल उसी सारे वेपन्स के साथ आई है। uh, अभी फ़िलहाल की जो स्टोरी ऐसी जाएगी कि ऑब्वियसली जब पता चलेगा कि श्रद्धा को भी माँ बनने वा भी बच्चा हो सकता है, there is a possibility, तो जो श्रद्धा की सास है, जो आ, उनको बहुत मुश्किल से हम लोग पूरे घर वालों ने कन्विंस किया है, क्योंकि उनका तो कहना था कि मुझे तुम दोनों से ही बच्चे चाहिए, मुझे कहीं से भी और नहीं बच्चा चाहिए। तो अब अगर ऐसा होगा तो ऑब्वियसली she will तो कम्प्लीटली से कि तुम उसको जाने दो, हम उसको पैसे वैसे दे के भेज देते हैं, लेकिन हमें इस घर में तुम्हारा बच्चा चाहिए। तो बहुत मुश्किल से इस चीज़ को इस चीज़ को लेके कन्विंस किया गया। और अगर ये बात पायल के सामने आती है तो वो तो फुल रिवेंज मोड में आएगी, वो तो फुल क्या कहते हैं दुश्मनी वो पूरा पूरा खेलेगी। तो आई थिंक मेरे हिसाब से तो ऐसे ही होना चाहिए, जो एक बहुत ही ऑब्वियस सी स्टोरी लाइन मुझे लग रही है, क्योंकि अगर आप एक को इतना मान सम्मान दे दोगे घर में और सडनली जब आपके पास कोई दूसरी चीज़ आ जाए, आप सामने वाली चीज़ को हटा दो, तो वो एक रिवेंज मोड ही लेता है अकॉर्डिंग टू टेलीविज़न। <laughs>
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, कमेंट देके अपनी राय ज़रूर दें और ऐसे ही एक्सक्लूसिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। नाम तो आप सब जानते ही हैं, saas bahu aur betiyaan.